चौदह फेब को शादी है हमारे आदित्य की नेहा के साथ। नेहा तो इधर है नहीं।
Thank you, thank you so much.
क्या aditya narayan और neha kakkar वाकई करने वाले हैं शादी?
बस सब कुछ तैयार हो चुका है भाई, वे, वेन्यू और
चौदह फरवरी को चौदह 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 फरवरी।
सर आप ऐसे चार चार बार बोलेंगे तो अजीब लग।
क्या फोर्टीन्थ फरवरी को aditya narayan के वेडिंग प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेंगी neha kakkar?
हॉल बुक हो गया है और कार्ड छप गए। एक छोटा सा काम है बस, नेहा की हाँ बाकी है, बाकी सब कुछ हो गया है। So you know your best wish, best wish.
Neha mister India बन के आई है आज।
Hi Neha, how you? आए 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 आए। बहुत ही टाइमली एंट्री हो रही है नेहा के लिए, मेरी नेहू के लिए जोरदार तालियां हो जाए,
जहां पिछले कई दिनों से फरवरी फोर्टीन्थ को aditya narayan और neha kakkar की शादी करने के रूमर्स सामने आ रहे हैं,
एक बार जोरदार तालियां हो जाए टीम मलंग के लिए। हाय कुणाल, हाय दिशा।
वहीं रिसेंटली एक सिंगिंग रियलिटी शो के सेट पर जब फिल्म मलंग की स्टार कास्ट पहुंची तो यहां कुणाल खेमू ने फाइनली इन रूमर्स के बारे में पूछ ही लिया,
के बारे में आपको आदित्य बताएंगे, but Aditya, we have to congratulate Aditya also कि इसने तो हमारी तारीफें कर दी, मुबारकबाद कर दी, हमें भी इन्हें मुबारक देनी है।
जी
हम न्यूज़ में बहुत पढ़ रहे हैं यार, तुम खुशखबरी कब सुना रहे हो?
बस कुणाल भाई, बस ऐसे ही आपका साथ है।
नेहा तो नेहा और उदिति की बातें हम सुन रहे हैं, ये सच है?
जिस पर आदित्य ने कुछ इस तरह रिएक्ट किया।
हैशटैग नेहादित्य। बस सब कुछ तैयार हो चुका है भाई, वे, वेन्यू और
चौदह फरवरी को चौदह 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 फरवरी
सर आप ऐसे चार चार बार बोलेंगे तो अजीब लग।
चौदह फरवरी चौदह फेब को शादी है हमारे आदित्य की नेहा के साथ। नेहा तो इधर है नहीं।
Thank you, thank you so much. बस हॉल बुक हो गया है और कार्ड छप गए। एक छोटा सा काम है बस, नेहा की हाँ बाकी है, बाकी सब कुछ हो गया है। So you know your best wish, best wish.
Neha mister India बन के आई है आज।
Hi Neha, how you? आए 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 आए।
वेल, आपको बता दें कि इस शो को सिंगर neha kakkar जज करती हैं, जबकि सिंगर और एक्टर aditya narayan इस शो के होस्ट हैं।
बहुत ही टाइमली एंट्री हो रही है नेहा के लिए, मेरी नेहू के लिए जोरदार तालियां हो जाए हफ्ते दर हफ्ते।
फोर्टीन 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 दुनिया भर में याद होगा ये ऐतिहासिक दिन जब चौदह तारीख को वरमाला पहनाएंगे हमारे।
नेहू, thank you.
और पिछले दिनों जब इस शो के सेट पर आदित्य के डैडी और popular singer Udit Narayan singer Alka Yagnik के साथ पहुंचे थे तो उन्होंने कहा था कि वो यहां आदित्य की वेडिंग फिक्स करने आए हैं। इतना ही नहीं, इस दौरान नेहा के पेरेंट्स भी शो के सेट पर आए थे, जिन्होंने आदित्य और नेहा को अपनी ब्लेसिंग्स भी दी थी।
जिस पर नेहा ये कहती हुई नजर आई थी कि मुझसे तो पूछ लेते। जिसके बाद जब udit narayan से एक मीडिया हाउस ने नेहा और आदित्य की शादी के बारे में बात की तो उन्होंने कहा, Neha Kakkar is a very sweet girl. She sings very beautifully. I like Neha very much. Not only just me, but people also like her. I really like her and she has made a name for herself in the industry. I also keep listening to her songs. Both of them, Aditya Neha, are also pairing up, but the rest is unknown to me. All this news is going on T V, but if they get married, I would love to see a female singer joining my family. Well, Neha और आदित्य को उनकी फैमिली से तो अप्रूवल मिल गया है। Let's see कि फोर्टीन फरवरी को वाकई ये शादी होगी या नहीं। Bureau report, Zoom, Mumbai. Watch E-Town News Monday to Friday at nine thirty p m only on Zoom.